हेलो एवरीवन, आज हम टेंथ क्लास का geography डिस्कस करेंगे। जैसे कि आप सभी जानते हैं कि हम इस चैनल पे नाइन्थ और टेंथ का geography डिस्कस करते हैं। आज हम जो है इलाकाई सैर इस चैप्टर के क्वेश्चन एंड Answers देखेंगे। इस चैप्टर को हम प्रीवियस वीडियो में कंप्लीट कर चुके हैं। अगर आपने नहीं देखा है तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। सो सबसे पहले इस चैप्टर की शुरुआत में आपको ये बात ध्यान रखनी है कि ये चैप्टर एक कहानी नुमा चैप्टर है और इस चैप्टर में से क्वेश्चंस आपको कहीं से भी पूछे जा सकते हैं। जो मश्क में दिए गए हैं उसके अलावा भी बहुत सारे क्वेश्चंस इसमें से पूछे जा सकते हैं। तो आपको जो है चैप्टर का डिस्क्रिप्शन देखना, चैप्टर को समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अभी हम जो है मश्क में दिए गए क्वेश्चंस के बारे में देखते हैं और बाद में जो इसमें इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है हम वो भी कवर करेंगे। सो आइए शुरू करते हैं सबसे पहले मश्क में दिए गए क्वेश्चन के साथ, जिसमें सबसे पहला है कि इलाकाई सैर की ज़रूरत वाज़ेह कीजिए। सो इसके आंसर में आपको ये लिखना है कि इलाकाई सैर की ज़रूरत क्यों होती है। तो आप इसमें लिख सकते हैं कि इलाकाई सैर के ज़रिए जुग़राफ़ियाई तसव्वुरात, अवामिल का तजुर्बा हासिल किया जा सकता है। इसके अलावा इंसान और माहौल के आपसी ताल्लुक़ की भी मालूमात हासिल की जा सकती हैं। इसके अलावा उस मुकाम की समाजी, माशी और तारीख़ी सूरत हाल का भी मुताला किया जा सकता है। अब इसमें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट कि इलाकाई सैर के ज़रिए जुग़राफ़िया का मुताला बहुत ज़्यादा दिलचस्प और आसान हो जाता है। सो इस तरह से जो है आप इसका आंसर लिख सकते हैं और आप अपने तौर पर भी जो है इसमें पॉइंट ऐड कर सकते हैं जो आपको इंपॉर्टेंट लगते हैं। ठीक है, अब इसके बाद सेकंड क्वेश्चन देखते हैं कि कारखाने की इलाकाई सैर के लिए सवालनामा तैयार कीजिए। सो अब इसमें आपको बताना है कि अगर आप इलाकाई सैर के लिए जाते हैं किसी कारखाने की तो आप किस तरह से जो है अपना सवालनामा तैयार कर सकते हैं। तो आप इसमें लिख सकते हैं कि इस कारखाने का क़याम किस साल हुआ है, कारखाने में कौन कौन सी चीज़ें तैयार की जाती हैं, कारखाने में काम करने वाले मज़दूरों की तादाद कितनी है, कारखाने में अशिया की पैदावार के लिए किस किस्म के ख़ाम माल की ज़रूरत होती है और ये ख़ाम माल कहाँ से हासिल किया जाता है। इसके अलावा कारखाने में तैयार माल किस इलाके में फ़रोख्त किया जाता है, कारखाने में काम करने वाले लोगों की हिफाजत का क्या नज़्म है, किस तरह से जो है उनकी हिफाजत की जाती है, माहौल को नुकसान ना पहुँचे इस मकसद के लिए कौन से तरीके इख्तियार किए जाते हैं। तो इस तरह इस तरीके से जो है आप एक सवालनामा तैयार कर सकते हैं। अब इसके बाद हम आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे कि इलाकाई सैर के दौरान कचरे को ठिकाने लगाने का इंतज़ाम किस तरह करेंगे। तो इसके आंसर में आप लिख सकते हैं कि अगर इलाकाई सैर के लिए आप जा रहे हैं तो आप कचरे को जमा करने के लिए अपने साथ बोरियां, थैलियाँ साथ में रख सकते हैं। इसके अलावा आपको इस बात का ध्यान रखना है कि इलाकाई सैर में जो अफराद हैं वो कचरा ना फैलाएँ। इसके अलावा जो है बेकार अशिया, कागज़ की थैलियाँ और बचा हुआ खाना जो है आप इकट्ठा कर लें। अगर आप जिस इलाके में गए हैं वहाँ पर कचरे का इंतज़ाम नहीं है तो आप इत्तलाती बोर्ड और नोटिस वगैरह लगाकर लोगों में बेदारी पैदा कर सकते हैं और उस इलाके के इंतज़ामी अफसरान से आप अपने असातिज़ा की रहनुमाई में राब्ता कायम कर सकते हैं। ठीक है, अब इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इलाकाई सैर के लिए आप कौन कौन सी अशिया साथ ले जाएंगे। सो इसमें आप लिख सकते हो कि आप जो है ब्यास, कलम, पेंसिल, पैमाइशी पट्टी, कैमरा, दूरबीन वगैरह अपने साथ रखेंगे। इसके अलावा मुकाम की सिमत तय करने के लिए कुतुबनुमा और गहरे मुताले के लिए आप मैप, नक्शा अपने साथ रखेंगे। इलाकाई सैर के मकसद के लिहाज से मालूमात इकट्ठा करने के लिए आपको एक सवालनामा तैयार करना होगा और इलाके से पानी, मिट्टी, नबातात और पत्थरों वगैरह का नमूना उठाने के लिए आपको कागज़ की थैलियाँ या फिर बंद ढक्कन वाले डब्बे रखने होंगे। इसके अलावा टोपी, पानी की बोतल और फर्स्ट एड बॉक्स भी साथ में रखना ज़रूरी है। अब यहाँ पर इस चैप्टर में एक क्वेश्चन दिया गया है कि अपने इलाकाई सैर की रुदात तैयार कीजिए। तो यहाँ पर आपको जो है आपने जो भी इलाकाई सैर की है उसके बारे में आपको लिखना है। आप अगर अपने टीचर्स के साथ गए हों, अपने पेरेंट्स के साथ गए हों, तो आप जो भी आपने इलाके की सैर की है उसके बारे में आपको यहाँ पर लिखना है। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर दिया गया है घारापुरी एलिफेंटा जजीरे के बारे में यहाँ पर दिया गया है जो कि मुंबई में है। तो आप इस तरह, आप इस तरीके से जो है अपना कोई भी टॉपिक लिख सकते हैं। इसमें फॉर एग्जांपल आप ये देख लीजिए कि कौन-कौन से पॉइंट कवर करने हैं। इसमें सबसे पहले आपको उन्वान बनाना है। उन्वान में आपको जहाँ भी आप गए थे उसका नाम लिखना है। यहाँ पर दिया गया है घारापुरी जजीरे की इलाकाई सैर की रुदात, ठीक है। अब इसके बाद आप सेकेंड पॉइंट लेंगे इलाकाई सैर का मकसद, कि आपकी जो सैर है उसका क्या मकसद है, कि आप जो है जजीरे की तफसील मालूमात हासिल करना चाहते हैं, ख़ुद सैर करके उसकी मालूमात हासिल करना चाहते हैं, ठीक है। सो यहाँ पर जो है मकसद लिखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इसके बाद जो है इलाकाई सैर के ज़रिए इकट्ठा की गई मालूमात। अब यहाँ पर आपने इलाकाई सैर में जो भी मालूमात हासिल की हैं इसमें जो है आपको पॉइंट वाइज लिखना है। फॉर एग्जांपल इसमें दिया गया है कि जजीरे का मुकाम, तो आप जो भी इलाके में गए थे वो किस इलाके में आता है, किस ज़िले में आता है, वो आपको शुरुआत में सबसे पहले लिखना ज़रूरी है। जैसे कि यहाँ पर दिया गया है घारापुरी जो है जुनूबी मुंबई में आता है और ये जो है ज़िला रायगढ़ में वाक़ है। इसके अलावा जजीरे का रकबा आपको बताना है, जजीरे पर पहुंचने के लिए आमोदरफ्त के ज़राए कौन-कौन से थे, इसके अलावा जजीरे पर सयाहों के लिए पुरकशिश मुकामात कौन से थे, ठीक है। इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको कवर करने हैं। जजीरे पर इंसानी ज़िंदगी किस तरह से है और यहाँ के मसाइल क्या-क्या हैं। सो इस तरह से जो है आपको एक रुदात तैयार करनी है। आप चाहें तो ये भी लिख सकते हैं या फिर जो है आप जिस भी मुकाम पे गए हैं उसकी मालूमात आप लिख सकते हैं। इंपॉर्टेंट ये है कि आपको जो है सबसे पहले एक उन्वान लिखना रहेगा, उसके बाद आपको इलाकाई सैर का मकसद लिखना है और फिर जो है जो भी मालूमात आपने इकट्ठा की है वो आपको पॉइंट वाइज लिखना है। ओके, सो ये हुए आपके मश्क के क्वेश्चंस। अब हम जो है कुछ एक्स्ट्रा क्वेश्चंस देख लेते हैं जो कि इंपॉर्टेंट है, आपको पूछे जा सकते हैं। इसमें हम सही गलत देख लेते हैं। सो इसमें सबसे पहला है कि इलाकाई सैर के दौरान मुकामी अफराद से मुलाकात के ज़रिए मालूमात हासिल की जा सकती है। सो ये बिल्कुल सही है। दूसरा दिया गया है कि इलाकाई सैर की मनसूबाबंदी ज़रूरी नहीं है, तो ये गलत है। इलाकाई सैर की मनसूबाबंदी ज़रूरी है, ठीक है। अब थर्ड इसमें दिया गया है कि इलाकाई सैर का मतलब तफरी के नुक्ते नज़र से सैर करना है, तो ये गलत है। इलाकाई सैर का मतलब मुताले के नुक्ते नज़र से की जाने वाली जुग्राफियाई सैर। इसके बाद आगे बढ़ते हैं फोर्थ पर कि इलाके और ज़रूरत के मुताबिक मुख्तलिफ़ इलाकों के बाशिंदों की ज़िंदगी गुजारने के वसाइल भी मुख्तलिफ़ होते हैं, सो ये है सही। इसके बाद दिया गया है कि मुख्तलिफ़ इलाकों की बारिश के तनासुब का फ़र्क वहाँ के नबातात की बिना पर समझ में आता है, सो ये भी है सही। अब इसके बाद सिक्स है कि इलाकाई सैर के दौरान नबातात बारिश के तनासुब के फ़र्क को ज़ाहिर नहीं करते, तो ये है गलत। जो नबातात होते हैं वो बारिश के तनासुब के फ़र्क को ज़ाहिर करते हैं। सो इस तरह से आपको जो है जुमले को दुरुस्त कर कर भी लिखना है।
अब इसके बाद हम जो है एक जुमले के सवालात देख लेते हैं। इसमें सबसे पहला दिया गया है कि इलाकाई सैर यानी क्या। सो आप इसके आंसर में लिख सकते हैं कि इलाकाई सैर का मतलब है किसी मुकाम का बज़ात ख़ुद दौरा करके वहाँ की जुग़राफ़ियाई अवामिल की मालूमात हासिल करना, ठीक है। सेकंड है इलाकाई सैर के दौरान किसी मुकाम की किन बातों से मुतालिक मालूमात हासिल होती है। तो इलाकाई सैर के ज़रिए किसी भी मुकाम की जुग़राफ़ियाई, समाजी, माशी, तारीख़ी व तमद्दुनी ज़िंदगी से मुतालिक मालूमात हासिल होती हैं। अब इसमें थर्ड दिया गया है कि इलाकाई सैर के दौरान आप किन चीज़ों की फ़ोटो लेंगे। तो इलाकाई सैर के दौरान हम जो है फ़सलों की, जानवर, परिंदे, मिट्टी, पत्थर, नबातात, मकानात वगैरह की फ़ोटो ले सकते हैं। अब इसके बाद नेक्स्ट है कि इलाकाई सैर के दौरान आप मुख्तलिफ़ मालूमात किस तरह हासिल करेंगे। आप जो है इलाकाई सैर पे अगर गए हैं तो आप मालूमात किस तरह से हासिल करेंगे। तो आप जो है बज़ात ख़ुद मुशाहिदा करेंगे, इंटरव्यू लेंगे, आपने जो सवालनामा तैयार किया है उससे मुतालिक लोगों से मालूमात हासिल करेंगे और जो है आप उस इलाके से मुतालिक जो भी कागज़ात वहाँ पर दस्तयाब है उससे भी आप जो है मालूमात हासिल कर सकते हैं। अब इसके बाद पांचवा दिया गया है कि मुख्तलिफ़ मुकामात की बारिश के तनासुब का फ़र्क किन बातों से समझ में आता है। तो आप इसके आंसर में लिख सकते हैं कि जो है नबातात, मकानात की साख्त, लोगों के लिबास और लोगों की ग़िज़ा वगैरह से हम ये समझ सकते हैं कि वहाँ पर बारिश का तनासुब कैसा है, ठीक है। सो यहाँ पर हम इस चैप्टर के ऑलमोस्ट Questions कवर कर चुके हैं। अगर इसके अलावा भी आपको कोई क्वेश्चन पूछा जाता है तो आप अभी जो हमने जितने भी आंसर्स देखे उसके बेसिस पे जो है आप अपना आंसर खुद से बनाकर लिख सकते हैं, ठीक है। इसके बाद हम नेक्स्ट वीडियो में सेकेंड चैप्टर डिस्कस करेंगे। सो आप हमारे चैनल से कनेक्टेड रहिए। Thanks for watching the today's video.